एक गांव में एक आदमी रहता था, नाम था उसका मियाँ सेठ। मियाँ सेठ बहुत कंजूस आदमी था।
अरे मियाँ, हाँ जी, तुम इतने अमीर हो फिर भी फटे पुराने कपड़े पहनते हो, आखिर माजरा क्या है? अरे काम तो चल ही रहा है, तो पैसे क्यों वेस्ट करने? कहाँ काम चल रहा है, देखो कितना फटा हुआ है कपड़ा तुम्हारा। जब तक पूरा नहीं फट जाएगा तब तक नया नहीं लूँगा मैं। अरे मियाँ, तुम्हारे जैसा कंजूस आदमी नहीं देखा मैंने कभी, और देखोगे भी नहीं, क्योंकि आसपास के हर गांव में चर्चा होती है कि मियाँ सेठ से ज़्यादा कंजूस आदमी इस दुनिया में कोई नहीं है।
मियाँ, तुम्हारा भ्रम तोड़ना चाहूँगा मैं। पास ही गांव में एक नया कंजूस आदमी आया है जो तुमसे तो कहीं ज़्यादा कंजूस है और तुम तो उसके सामने कुछ भी नहीं हो।
अच्छा?
हाँ। उस आदमी की बात सुनकर के मियाँ सेठ के दिल में खलबली मच गई। आखिर उसके अभिमान को ठेस लगी थी और अक्सर हमारे अभिमान को ठेस लगती है जब कोई हमें अपने से ऊपर दिखता है।
कोई मुझसे ज़्यादा कंजूस कैसे हो सकता है, पता करना होगा।
फिर मियाँ सेठ ने एक कागज़ लिया और उस पे दो खरगोशों का जोड़ा बना दिया और वो कागज़ अपने बेटे को देते हुए कहा कि
ये लो बेटा। ये क्या है पापा जी?
इस कागज़ में मैंने दो खरगोशों का जोड़ा बनाया है, इसे बगल वाले गांव में जो नया कंजूस सेठ आया है उसे दे देना।
अरे आपको खरगोशों का जोड़ा ही देना था तो असली खरगोशों का जोड़ा दे देते, इसको देके क्या नाक कटाओगे हमारी? अरे हम यहाँ के सबसे बड़े कंजूस हैं, तू तो मेरा नाम डुबाएगा। और सॉरी पापा, ठीक है चलो मैं दे देता हूँ उसको।
ठीक है जल्दी जाओ। अब बेटा दूसरे वाले कंजूस आदमी के घर के बाहर पहुंचता है।
ये कंजूस भोलू का घर है?
हाँ है तो कंजूस भोलू का ही घर, लेकिन वो कहीं गए हुए हैं और मैं उनका बेटा हूँ, तो जो काम है आप मुझे बता दीजिए, मैं अपने पापा जी को बता दूंगा।
अरे वो मेरे पापा है ना बगल वाले गांव में, कंजूस मियाँ सेठ, जानते हो आप उनको?
अरे हाँ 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 हाँ, उनको कौन नहीं जानता, बहुत कंजूस है वो, बहुत कंजूस।
हाँ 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 हाँ, उन्होंने ही आपके पापा जी के लिए ये खरगोशों का जोड़ा भेजा है। जब आपके पापा जी आ जाएं आप इसे दे देना।
ठीक है ठीक है। बूढ़ पेपर पे खरगोश बना के भेजे हैं, इतना कंजूस आदमी है, भेंट देनी थी तो असली खरगोशों की देता, पेपर पे बना के भेज दिए कंजूस आदमी। लेकिन मैं भी कुछ कम नहीं हूँ, अभी बताता हूँ।
अच्छा फिर मैं चलता हूँ।
अरे सुनिए,
हाँ।
हमारे यहाँ से कोई खाली हाथ नहीं जाता, आप भी हमसे कुछ लेकर के जाइए ना।
बोलिए क्या देना है?
फिर उस लड़के ने हवा में कुछ आम के आकार बना दिए।
ये लो, ये कुछ आम है, ये अपने पिताजी को हमारी तरफ से रिटर्न गिफ्ट कर देना।
ठीक है।
फिर मियाँ सेठ का बेटा वापस अपने घर लौट गया।
पापा आ गया तू? हाँ जी। जो काम बोला था वो कर दिया? हाँ पापा, लेकिन जो आपने भेंट दी थी ना वो मैंने उसके बेटे को दी है, क्योंकि उसके पापा घर पे नहीं थे और उसको बोल दिया है कि जब उसके पापा घर पर आएंगे तो उसे दे देना। अच्छा, तो कुछ बोला उसने? हाँ, आपके लिए रिटर्न गिफ्ट भेजा है। अरे लेकिन मुझे तो कोई गिफ्ट नहीं दिख रहा। वही तो पापा जी, उसने जो रिटर्न गिफ्ट बनाया है वो दिखता नहीं है। मतलब उसने ना कुछ हवा में आम के आकार बना दिए थे और बोला था ये रिटर्न गिफ्ट अपने पापा को दे देना। अरे मैंने कम से कम कागज़ तो इस्तेमाल किया था, लेकिन उसने तो वो भी नहीं किया। अरे जब बेटा इतना कंजूस है तो बाप कितना बड्डा वाला होगा। वही तो पापा जी।
दूसरी तरफ कंजूस भोला भी घर पर पहुंचता है तो उसके बेटे ने उसको पूरी कहानी सुनाई।
पापा।
हाँ बोल बे।
जब आप गए हुए थे ना तो एक लड़का आया था और आपके लिए पेपर में खरगोश की भेंट लाया था।
पेपर में खरगोश की भेंट कौन देता है?
वही तो, इतना कंजूस था कि पेपर में बना करके भेज दिए।
अरे फिर तूने क्या किया?
मैंने भी हवा में आम के आकार बना के दे दिए और बोला ये अपने पापा को रिटर्न गिफ्ट कर दियो।
अरे तो इतने बड्डे बड्डे आम देने की क्या जरूरत थी? अरे कुत्ता तू तो मोह लुटवा के रहेगो।
तो दोस्तों video अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर देना, फैला देना सब जगह पे।